तो Coastguard वालों, सबसे पहले आप यहाँ पे ध्यान दीजिए कि Pariksha App पे आपके लिए डीबी और GD की टेस्ट सीरीज लॉन्च कर दी गई है और मैंने खुद इन टेस्ट सीरीज को चेक किया है, ये आपकी एग्जाम की तैयारी के लिए बेस्ट हैं। जब आप इन टेस्ट सीरीज को सॉल्व करेंगे तो आपको बिल्कुल एग्जाम वाली फीलिंग आएगी। तो देर किस बात की, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, अभी जाइए इन टेस्ट सीरीज को बाई करिए और सॉल्व करना शुरू कर दीजिए। मैं आपको बता दूँ इनका कॉस्ट टू सेवेंटी नाइन रुपीज़ पड़ेगा, लेकिन वहाँ पे आप जो है ये STANDUP50 coupon code use कर लीजिएगा, आपको 50% का छूट मिलेगा, डिस्काउंट मिलेगा। तो सिर्फ आप एक सौ चालीस रुपये में इन टेस्ट सीरीज को खरीद के सॉल्व कर सकते हैं। सो जाइए, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, बाई करिए और सॉल्व करना शुरू कर दीजिए।
आप सभी का Standup Classes पर। तो स्टूडेंट आज के इस क्लास में हम लोग बात करेंगे Indian Coastguard Navy MR और एयरफोर्स ग्रुप वाई के लिए मैथमेटिक्स का स्पेशल क्लास नंबर तेरह के बारे में बात करेंगे। तो स्टूडेंट आज के इस क्लास में हम लोग फिर से कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे जिससे आपका कॉन्सेप्ट क्लियर होगा। और हम लोग ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस इसलिए कर रहे हैं जिससे आपका कॉन्सेप्ट इस चैप्टर से रिलेटेड कॉन्सेप्ट आपका क्लियर हो जाए, ठीक है, और आपका कोई डाउट ना रहे। इसके बाद आज आपके प्रैक्टिस की क्लास होगी, कल आपको फिर से कॉन्सेप्ट बताया जाएगा स्ट्रीम और वो बोट वाला नाव और धारा वाला आपका कॉन्सेप्ट बताया जाएगा और आप लोग कल वो कॉन्सेप्ट पढ़ेंगे। आज फिलहाल के लिए आप लोग ट्रेन वाला कॉन्सेप्ट पढ़ेंगे, इसमें भी आठ नौ क्वेश्चन है, आप लोग अच्छे से सॉल्व कीजिएगा और इसका आंसर कमेंट करते रहिएगा। तो स्टूडेंट चलिए आज का क्लास हम लोग स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम लोग पहला क्वेश्चन देखते हैं। पहला क्वेश्चन देखिए क्या दिया हुआ है, a man walking at the rate of five kilometre per hour. एक व्यक्ति पाँच किलोमीटर गति की प्रति घंटा की गति से चलते हुए एक पुल को पंद्रह मिनट में पार कर लेता है, ठीक है। तो कितने की स्पीड से चल रहा है? पाँच किलोमीटर प्रति घंटा की स्पीड से चल रहा है, ठीक है। और वो एक पुल है, कोई एक पुल है, उसको पंद्रह मिनट में पार कर लेता है। उसकी स्पीड कितनी है? पाँच किलोमीटर प्रति घंटा। और वो कितने मिनट में पार कर लेता है उसको, टाइम कितना है उसका? पंद्रह मिनट। तो बताइए पुल की लंबाई क्या होगी? तो क्या पूछ रहा है, इस पुल की लंबाई बताइए। कोई मान लीजिए पुल है, ठीक है, तो कोई आदमी जा रहा है, मान लीजिए आप ही जा रहे हैं, आप पाँच किलोमीटर प्रति घंटा की स्पीड से चल रहे हैं और उसको पंद्रह मिनट में कंप्लीट कर दे रहे हैं। तो पूछ रहा है इसकी दूरी लंबाई बताइए, पुल की लंबाई कितनी होगी। तो ये बताइए टाइम कितना दिया है, टाइम आपका पंद्रह मिनट दिया है। इसको हम लोग क्या करते हैं, आवर में चेंज कर लेते हैं। तो पंद्रह बटे साठ यानी एक बटे चार घंटा, एक बटे चार घंटा, ठीक है। और स्पीड कितना आपका दिया है, स्पीड आपका दिया है पाँच किलोमीटर प्रति घंटा। तो दूरी बराबर क्या होता है, दूरी बराबर होता है चाल गुणे समय। दूरी बराबर क्या होता है, दूरी बराबर आपका होता है चाल गुणे समय, ठीक है। तो चाल गुणे समय होता है, तो चाल कितना है पाँच किलोमीटर पर घंटा और समय कितना है एक बटे चार, ठीक है, एक बटे चार, पाँच किलोमीटर प्रति घंटा आपका आया स्पीड आया है और टाइम आपका आया वन बाई फोर। तो टोटल कितना हो गया आपका पाँच, five by four kilometre, five by four kilometre. अब बताइए आपका डिस्टेंस हो गया आपका कितना आ गया आपका फाइव बाई फोर किलोमीटर। अब इसको हम लोग क्या करेंगे, चेंज करते हैं, चार एकम चार, चार दूनी आठ और चार पाँच बीस, ये रहा आपका एक किलोमीटर और ये रहा ढाई सौ मीटर, ठीक है। वन पॉइंट टू फाइव का मतलब क्या होता है, एक किलोमीटर और ढाई सौ मीटर, यानी बारह सौ पचास मीटर आपका क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा, जो कि ऑप्शन नंबर कौन सा है आपका, डी है। डी आपका क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा। तो उम्मीद करता हूँ क्वेश्चन आपको समझ में आया होगा। बेहद ही आपका इजी क्वेश्चन था ये और कॉन्सेप्ट भी अच्छा सा था, तो आप लोग बस इसको अच्छे से समझिए और इसको सॉल्व करने की कोशिश कीजिएगा, ठीक है। आप चाहें तो इस क्वेश्चन का स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, चाहे अपनी कॉपी में नोट कर सकते हैं, आपका फ्यूचर में काम आएगा। आप जब रिवाइज करेंगे तो आपको ये सब काम देगा, ठीक है। अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन देखिएगा आप लोग, क्वेश्चन नंबर सेकेंड। एक ट्रेन सौ मीटर लंबी ट्रेन तीस किलोमीटर प्रति घंटा की गति से चल रही है, ठीक है। और train hundred metre long is running at the speed of thirty kilometre per hour. The time, time कितना है in second and in which it passes a man standing near the railway line is. Platform के निकट खड़े व्यक्ति को पार करने में कितना समय लगेगा, ठीक है। बस देखिए इसमें क्या दिया है, सौ मीटर लंबी ट्रेन है, ठीक है, और तीस किलोमीटर क्या है इसकी स्पीड है। अब बताइए क्वेश्चन बहुत अच्छा है, ठीक है, ये क्वेश्चन बहुत बढ़िया, बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन है आपके लिए। आप थोड़ा दिमाग लगाइएगा, बस क्वेश्चन लेने का मतलब यही मेरा पर्पज़ था कि आप अपना थोड़ा सा दिमाग लगाएँ इसमें कि इसमें डिस्टेंस हमारा क्या होगा, क्योंकि मैंने ये कॉन्सेप्ट आपको करा दिया है। देखिए ट्रेन की लंबाई कितनी दी है, हंड्रेड मीटर मीटर दिया है, स्पीड कितना दिया है, तीस किलोमीटर प्रति घंटा। सबसे पहले क्या कीजिए आप लोग, तीस किलोमीटर प्रति घंटा को मीटर प्रति सेकंड में चेंज कर लीजिए, ठीक है। तीस किलोमीटर प्रति घंटा को मीटर प्रति सेकंड में चेंज करेंगे तो तीस गुणे पाँच बटे अट्ठारह से मल्टीप्लाई कर देंगे, आपका हो जाएगा अच्छा त्रिक अठारह, छः पाँच तीस, यानी पच्चीस बटे तीन मीटर प्रति सेकेंड। ओके, ये आपका स्पीड आ गया, आपका हंड्रेड मीटर लंबाई है। अब मैंने आपको एक कॉन्सेप्ट बताया था, जब भी कोई ट्रेन, जब भी कोई ट्रेन किसी प्लेटफार्म पर खड़े व्यक्ति या खंभे या कोई भी चीज़ जिसको पार करती है तो वो अपने लंबाई के बराबर दूरी तय करती है। ऐसा कॉन्सेप्ट मैंने आपको बताया था। कोई ट्रेन जो जब भी कोई लंब खंभा या पोल या आपका कोई आदमी या व्यक्ति के को पार करती है तो जितनी ट्रेन की लंबाई होती है उतनी वो डिस्टेंस तय करती है। तो यहाँ से दूरी आपका कितना हो जाएगा, ट्रेन की लंबाई कितनी दी है, सौ मीटर। यहीं पे एक आपका कॉन्सेप्ट था और कुछ नहीं था। तो डिस्टेंस आपका कितना हो गया, हंड्रेड मीटर हो गया। डिस्टेंस हंड्रेड मीटर हो गया और आपका स्पीड कितना आ गया, पच्चीस बट्टे तीन मीटर प्रति सेकेंड। तो आपका समय कितना होगा, समय बराबर क्या होता है, दूरी बट्टे चाल। समय बराबर क्या होता है, समय बराबर क्या होता है, दूरी बट्टे चाल। दूरी कितना है, सौ पच्चीस बट्टे तीन, तीन ऊपर चला जाएगा, पच्चीस सौ को सौ, यानी चार तीन बारह सेकेंड आपका क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा, जो कि ऑप्शन नंबर कौन सा है, सी। सी आपका क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है स्टूडेंट्स, ये क्वेश्चन समझ में आया। ये क्वेश्चन मैंने क्यों लिया था, तो आप लोग बस कॉन्सेप्ट जो मैं बोल रहा हूँ उसको आप लोग कॉपी में नोट कर लीजिएगा और इसको अच्छे से याद कर लीजिएगा, जिससे आपका मैथ को क्वेश्चन को सॉल्व करने में आपको ईजी होगा। ठीक है, अगले क्वेश्चन पे अगला क्वेश्चन देखिएगा आप लोग।
एक समान गति से चलते हुए एक रेलगाड़ी, ध्यान दीजिएगा, समान गति से चलते हुए एक रेलगाड़ी एक एक सौ बाईस मीटर लंबे प्लेटफॉर्म को सत्रह सेकेंड तथा एक दो सौ दस मीटर लंबे पुल को पार करने में पच्चीस सेकेंड का समय लेती है, तो रेलगाड़ी की गति बताइए। ठीक है, आपसे यही पूछा है कि एक ट्रेन है, ठीक है, उसका स्पीड क्या है, सेम है, वो 120 मीटर लंबे प्लेटफॉर्म को 17 सेकंड में तथा एक 210 मीटर लंबे पुल को पार करने में 25 सेकंड का समय लेती है, तो रेलगाड़ी की गति बताइए। आपको यही बताना है। आप चाहें तो इसको सॉल्व कर सकते हैं। आपका ऑप्शन आपके सामने है, ए बी सी डी दिया आपका, ए दिया forty six point five kilometre per hour and B दिया है आपका thirty seven point five kilometre per hour and C दिया आपका thirty seven point six kilometre per hour and D दिया आपका thirty nine point six kilometre per hour. ठीक है, तो देखिए आप लोग इस क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करेंगे। देखिए देखिए मैंने आपको एक कॉन्सेप्ट बताया था, तो आप लोग उस कॉन्सेप्ट से नहीं, एक क्वेश्चन नहीं लगे, क्योंकि वो वहाँ पे दो ट्रेन थी जहाँ पे पुल थे दोनों, ये आपका एक प्लेटफॉर्म है एक पुल है, दोनों अलग अलग चीज़ें हैं, तो यहाँ पे ये कॉन्सेप्ट नहीं लगेगा। ठीक है, तो आपको बस यहाँ पे ये करना करना रहेगा, जो दो देखिए इस कॉन्सेप्ट को आप लोग अच्छे से लिख लीजिए। अगर ऐसा आपको आपके एग्जाम में अगर ऐसा क्वेश्चन आता है, एक पुल होता है एक प्लेटफॉर्म होता है, दोनों का अलग अलग लेंथ दिया रहता है, तो डिफरेंस ऑफ टोटल लेंथ है, जितना लेंथ है दोनों लेंथ का डिफरेंस, दोनों लेंथ में कितना डिफरेंस है, ठीक है, यानी दोनों लेंथ का जो डिफरेंस दिया उसको डिफरेंस निकाल लीजिए, और जो टाइम का डिफरेंस है उसको टाइम, टाइम निकाल लीजिए। देखिए इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए सबसे पहले हम लोग स्पीड और डिस्टेंस का फॉर्मूला देखिए निकालेंगे। देखिए निकालना क्या है, गति निकालना है। तो स्पीड बराबर क्या होता है, स्पीड बराबर आपका होता है डिस्टेंस अपॉन टाइम। तो मैंने अभी क्या बताया, अगर ऐसे क्वेश्चन को आपको सॉल्व करना है तो आप लोग को जो लेंथ दिया है उसका दोनों का डिफरेंस, ठीक है, डिफरेंस बिटवीन बोथ लेंथ से, ठीक है, दोनों दोनों लंबाइयों के बीच का जो अंतर है उसको लिखेंगे, यानी D two minus D one upon T two minus T one. ये आपका कॉन्सेप्ट होगा। यही फार्मूला आप लोग यूज करेंगे ऐसे क्वेश्चन को सॉल्व करने में। दोनों को लंबाई घटा देंगे, पुल और जो प्लेटफॉर्म की लंबाई उसमें घटा देंगे तो कितना बचेगा, दो सौ दस माइनस आपका एक सौ बाईस बट्टे पच्चीस माइनस सत्रह, इसमें घटाएंगे तो कितना होगा अट्ठासी, नीचे आपका आठ आ जाएगा। ठीक है, तो आठ से कट जाएगा अट्ठासी, कितना बचेगा ग्यारह किलोमीटर, ग्यारह मीटर, सॉरी ग्यारह मीटर प्रति सेकेंड। ठीक है, ग्यारह मीटर प्रति सेकेंड आपका कितना आ गया, स्पीड आ गया। ठीक है, स्पीड आपका कितना आ गया, ग्यारह मीटर पर सेकेंड। अब देखिए हमारा आंसर किसमें दिया, अब तो आपका स्पीड निकल गया, पर हमारा आंसर किसमें दिया है, किलोमीटर प्रति घंटा में। तो इसको हम लोग क्या करेंगे, किलोमीटर पर आवर, आवर में चेंज कर लेंगे। ग्यारह गुणे अट्ठारह बटे पाँच से क्या करेंगे, मल्टीप्लाई कर देंगे। देखिए अब इसको हम लोग सॉल्व करते हैं। अब देखिए ग्यारह मीटर प्रति सेकंड को हम लोग क्या कर रहे हैं, मीटर किलोमीटर प्रति घंटा में चेंज कर रहे हैं। ठीक है, जो तो इसको हम लोग जब चेंज करेंगे तो ग्यारह थ्री पॉइंट सिक्स हो गया। ठीक है, जब इसको डिवाइड करेंगे तो थ्री पॉइंट सिक्स हो गया, इसमें मल्टीप्लाई कर देते हैं, ग्यारह छः छाछठ, ग्यारह तीन तैंतीस, छः उनतालीस, उनतालीस दशमलव छः किलोमीटर प्रति घंटा आपका क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा, जो कि ऑप्शन नंबर कौन सा है आपका डी है। डी आपका क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो स्टूडेंट्स बस ऐसे क्वेश्चन में आपको यही ध्यान देना है, जो आपको जो लेंथ दिया है, ठीक है, दो सौ दस और दो सौ एक सौ बाईस, दोनों का डिफरेंस यानी D two minus D one upon T two minus T one करके आपको सॉल्व कर लेना है। ऐसे क्वेश्चन को डायरेक्ट आंसर आपका आ जाएगा। इसे अगर आप दूसरे मेथड्स करने जाएंगे तो आपको बहुत ज़्यादा टाइम लगेगा। बस यही आपको अप्लाई करना है और तुरंत इसको सॉल्व कर लेना है, ठीक है। अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन देखिएगा, ये क्वेश्चन आपके लिए होमवर्क होने वाला है। ये क्वेश्चन आपके लिए होमवर्क है, इजी क्वेश्चन है, बहुत ही इजी क्वेश्चन है। मैं आपको बस इस, आपको इसलिए दे रहा हूँ कि आप चाहें तो इसमें अपना थोड़ा दिमाग लगाइएगा कि कैसे इसको सॉल्व करना है। कुछ क्वेश्चन कुछ खास है नहीं, बस ऐसे ही आपको ये क्वेश्चन दिया गया कि आप लगा के इसका आंसर कमेंट कर सकें, ठीक है, थोड़ा आपका नॉलेज बढ़े। ओके, तो आप लोग एक क्वेश्चन मैं पढ़ देता हूँ, आप एक बार सुन लीजिए। यदि एक व्यक्ति एल बिंदु से पूरब की ओर, एल बिंदु से पूरब की ओर, ठीक है, और बारह किलोमीटर चलता है, कितना चलता है, बारह किलोमीटर चलता है, फिर उत्तर की तरफ पाँच किलोमीटर, ठीक है, उत्तर की तरफ पाँच किलोमीटर, ओके, और चलता है एम बिंदु पर पहुंचता है, एल बिंदु से चलता है तो यहाँ पर पहुंचता है, फिर उत्तर की तरफ चल के एम, एम बिंदु पर पहुंचता है, तो एल एम की लंबाई पूछ रहा है, दूरी क्या होगी, एल से एम की कितनी दूरी होगी, तो ये आपको बस निकालना है। तो आप लोग इस क्वेश्चन का आंसर कमेंट कीजिएगा कि आप लोग आपको कितना आंसर आपका आया। और मैं क्वेश्चन नंबर आपका रख देता हूँ फोर, फोर, फोर नंबर का एक क्वेश्चन है, मान के चलिए आपका क्वेश्चन नंबर फोर है, तो आप लोग इसका आंसर जरूर कमेंट कीजिए। आपके पास ऑप्शन है A B C D. Okay, बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन देखिएगा, एक गतिशील पचास मीटर लंबी, लंबी रेलगाड़ी, ठीक है, एक ट्रेन है जिसकी लंबाई कितनी है, पचास मीटर है, एक सौ मीटर लंबे के प्लेट लंबाई के प्लेटफॉर्म को पार करने में दस सेकंड का समय लेती है, ठीक है। एक पचास मीटर लंबी ट्रेन है जिसकी लंबाई कितनी है, पचास मीटर है, और एक प्लेटफॉर्म है उसकी लंबाई कितनी है, सौ मीटर है, को पार करने में कितना समय लेता है, दस सेकंड का समय लेता है। तो रेलगाड़ी की गति बताइए। क्वेश्चन वही है भाई, बस थोड़ा सा घुमा के दे दिया है। ऐसा क्वेश्चन मैं पहले ही वीडियो में करा चुका हूँ, दूसरे भी वीडियो में करा चुका हूँ, ऐसा क्वेश्चन मैं कई बार करा चुका हूँ। तो ये क्वेश्चन गलत नहीं होना चाहिए। आप लोग चाहें तो इसका आंसर कमेंट कर सकते हैं। मुश्किल से दस सेकंड का काम है, दस सेकंड का काम है, बहुत ईजी क्वेश्चन है, बस आपको थोड़ा सा क्वेश्चन को ऐसे घुमाया है और कुछ नहीं किया है। ओके, देखिए निकालना क्या है, स्पीड निकालना है मीटर पर सेकंड में, तो कुछ चेंज करने की जरूरत है नहीं। टोटल लेंथ बाई टाइम, याद आया कुछ? टोटल लेंथ अपन टाइम कुछ याद आया? अरे कुछ याद आया? मैंने क्या बताया था, टोटल लेंथ अपन टाइम कैसे निकालेंगे? हम्म, देखिए टोटल लेंथ मतलब ट्रेन की जो लेंथ है प्लस प्लेटफॉर्म की जो लेंथ है, दोनों को ऐड कर दीजिए। तो सौ मीटर प्लस पचास मीटर कितना हो गया, एक सौ पचास मीटर। और जो आपका टाइम कितना दिया है, दस सेकेंड, डिवाइड कर दो, ये आपका क्या हो गया, पंद्रह मीटर प्रति सेकेंड। है ना इजी क्वेश्चन, कितना इजी क्वेश्चन है। और आप लोग थोड़ा दिमाग दौड़ाएंगे तो तुरंत आपके एक क्वेश्चन आ जाएगा। तो पंद्रह मीटर पर सेकंड आपका क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा। आपको मीटर प्रति सेकंड में ही बताना था, तो इसको कुछ चेंज करने की जरूरत है नहीं। तो question number option number C आपका क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा। ओके, तो क्वेश्चन समझ में आएगा उम्मीद करता हूँ आपको।
अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे, थोड़ा सा ठीक है। देखिए, एक कार छः किलोमीटर प्रति घंटा की गति से चलते हुए एक निश्चित दूरी को एक घंटे में तय करती है। A car travels at a speed of sixty kilometre per hour and covers a particular distance in one hour. How long will it take for another car to cover the same distance at forty kilometre per hour? ऐसा बिल्कुल ऐसा ही क्वेश्चन कल के क्लास में मैं कराया हूँ, कल के क्लास में ऐसा ही क्वेश्चन मैं कराया हूँ, ठीक है। वो कार और ट्रेन वाला था, एक हवाई जहाज़ वाला भी था, दो क्वेश्चन में उस, उस क्लास में मैं कराया था आपको। तो सेम क्वेश्चन कॉन्सेप्ट बस वैल्यू चेंज किया है। तो उम्मीद करता हूँ आप लोग जरूर आंसर इसका देंगे, नहीं देंगे तो मैं बताऊंगा ही, मेरा काम है आपका कॉन्सेप्ट क्लियर कराना। ओके, देखिए एक कार है साठ किलोमीटर प्रति घंटा की गति से चलते हुए एक निश्चित दूरी को एक घंटे में तय करती है। कितने घंटे में? एक घंटे में। तो बताइए एक अन्य कार जो उसी दूरी को, दूरी क्या है सेम है, चालीस किलोमीटर प्रति घंटा की स्पीड से कितने समय में तय करेगी? तो सबसे पहले बाबू क्या करोगे, आपका समय दे दिया है, आपका स्पीड दे दिया है, तो क्या निकालोगे? दूरी। दूरी बराबर क्या होता है? चाल गुणे समय। क्या होता है? चाल गुणे समय, यानी स्पीड इंटू टाइम। स्पीड कितनी दिया हुआ है? साठ किलोमीटर प्रति घंटा, और टाइम कितना दिया? एक घंटा। तो दूरी कितना हो गया? साठ किलोमीटर। कितना हो गया? साठ किलोमीटर। ओके, आपका दूरी हो गया। अब बताओ, दूरी आपका साठ किलोमीटर है, चालीस किलोमीटर प्रति घंटा की स्पीड से वो चल रहा है, ठीक है, चालीस किलोमीटर प्रति घंटा की स्पीड से वो चल रहा है, और आपका दूरी कितना दिया है? साठ किलोमीटर। तो टाइम कितना निकल जाएगा? समय का फॉर्मूला यहाँ से कितना हो जाएगा? दूरी बटे चाल। तो दूरी बटे चाल लिख दो, तो दूरी बटे समय बराबर क्या हो जाएगा आपके यहाँ से? समय बराबर हो जाएगा आपका दूरी बटे चाल। दूरी कितना दिया आया आपका? साठ किलोमीटर। समय कितना आया आपका? सॉरी, स्पीड कितना है आपका? चालीस। एक जीरो से एक जीरो कैंसिल, तो तीन छः तीन बटे दो, यानी तीन बटे दो घंटा। अब देख लीजिए, यहाँ तो ऑप्शन में दिया है ऑप्शन नंबर सी, ये सी ऑप्शन है आपका, देख थोड़ा दिखा देता हूँ, हाँ ठीक है, ऑप्शन नंबर सी आपका दिया है तीन बटे दो घंटा। यहाँ तो डायरेक्ट दिया, अगर यही आपको मिनट में चेंज करना रहता तीन बटे दो को, तो आप लोग ये लिखते दो एक कम दो पॉइंट आपका फाइव यानी यानी एक घंटा पाँच मिनट नहीं, ये आपका एक घंटा तीस मिनट आंसर होगा, क्योंकि आधा का मतलब पॉइंट का फाइव का मतलब उस सिक्सटी मिनट का आधा, ठीक है। ऐसे एक क्वेश्चन था, एक लड़के ने कमेंट किया था पॉइंट टू फाइव वहाँ पर आ रहा था, मैंने डायरेक्ट पंद्रह मिनट लिख दिया तो वो कंफ्यूज हो गया था, ठीक है, इसलिए मैं पहले बता दे रहा हूँ। अगर इसको डिवाइड करेंगे आप लोग थ्री बाई टू को, थ्री बाई टू को डिवाइड करेंगे कितना आएगा? वन पॉइंट फाइव आएगा। तो ये, ये मत कहिएगा सर जी एक घंटा पाँच मिनट, नहीं, एक घंटा तो होगा ही, अब प्लस पॉइंट फाइव का ये क्या होता है, पॉइंट फाइव मतलब आधा, वन बाई टू यानी एक घंटा का आधा पार्ट यानी तीस मिनट, तो एक घंटा तीस मिनट आपका टोटल टाइम लगा। तो ऑप्शन नंबर सी आपका क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा। तो बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे स्टूडेंट्स। अगला क्वेश्चन देखिएगा आप लोग, ये क्वेश्चन बहुत ही गजब का क्वेश्चन है, ठीक है। 45 किलोमीटर प्रति घंटा की गति से चलते हुए एक बस स्वयं से 150 मीटर आगे जा रहे ट्रक को पार करने में 30 सेकंड का समय लेती है, ठीक है। एक बस है, उसकी स्पीड कितनी दी हुई है, 45 किलोमीटर प्रति घंटा, स्वयं से 150 मीटर आगे, एक मान लीजिए बस है, ये यहाँ से 150 मीटर आगे एक ट्रक है, टी ट्रक, इसकी स्पीड कितनी दी हुई है, 45 किलोमीटर प्रति घंटा, ठीक है। तो पूछ रहा है ट्रक की स्पीड बताइए, ट्रक की गति बताना, 150 मीटर ये चल रहा है, तो जब ये चल रहा है 45 किलोमीटर प्रति घंटा की स्पीड से, तो 30 सेकंड का टाइम ले रहा है इसको पार करने में, तो इसको पार करने में यानी 45 से तो कम ही होगा, ये तो फिक्स है, लेकिन चारों ऑप्शन तो वही दिया हुआ है। तो देखो 45 किलोमीटर प्रति घंटा की स्पीड से चल रहा है, तो इसको पार करने में ट्रक को तो 30 सेकंड का टाइम ले, ले रहा है, यानी 150 मीटर ये प्लस इसको जो पार कर रहा है वो दोनों को लेकर वो 30 सेकंड में पार कर जा रहा है। तो आपको ये बताना है तो ये इसका स्पीड कितना होगा। तो सबसे पहले मान लेते हैं ट्रक की स्पीड मान लेते हैं हम लोग यक्स किलोमीटर, ठीक है, यक्स किलोमीटर प्रति घंटा, ओके मान लेते हैं, ठीक है, मान लिया हमने। अब बताओ रिलेटिव स्पीड कितनी हो जाएगी, सब-, सबसे बड़ा क्वेश्चन इसमें यही है, रिलेटिव स्पीड कितनी हो जाएगी, रिलेटिव स्पीड कितनी हो जाएगी इसमें बताओ कितना हो जाएगा, 45 माइनस यक्स। जब हम लोग पिछले क्लास में हम लोग क्वेश्चन सॉल्व करते थे, जब ट्रेन वाला क्वेश्चन हम लोगों ने सॉल्व की, सॉल्व किया था, वहाँ पे एक ट्रेन इस रास्ते से आती थी इस डायरेक्शन में, एक ट्रेन इस डायरेक्शन में, तो हम लोग क्या करते थे, मान लीजिए तो ये, ये एक्स था ये वाई था, तो क्या करते थे, तो हम कहते थे तो इसका रिलेटिव स्पीड क्या हो जाएगा, यक्स माइनस माइनस वाई, यानी यक्स प्लस वाई, यानी दोनों को क्या करना था वहाँ पे जोड़ देना था। तो यहाँ पे क्या करेंगे, जब सेम डायरेक्शन है, आखिर ट्रक भी तो उसी डायरेक्शन में जा रहा है और वो बस भी तो उसी डायरेक्शन में जा रहा है, सेम डायरेक्शन है, तो क्या हो जाएगा, सबट्रैक्ट हो जाएगा, ठीक है। ये ऑलरेडी आपका माइनस रहेगा, पैंतालीस माइनस एक्स किलोमीटर प्रति घंटा, ये आपका क्या हो गया, रिलेटिव स्पीड हो गया, ठीक है। ये कॉन्सेप्ट समझ में आया, एक बार और समझा देता हूँ मैं आपको, थोड़ा ध्यान समझिएगा। ये थोड़ा सा इसी में सबसे ज़्यादा स्टूडेंट्स को इसी में आपको कन्फ्यूजन रहता है। जैसे मान लीजिए एक ये ट्रेन जा रही है इस रास्ते से, ठीक है, एक मान लो बस ही ट्रक मान लो, बस ट्रक लगा रहे हो तो बस ट्रक मान लो, एक बस इस रास्ते से जा रहा है इस डायरेक्शन में, फिर एक ट्रक इस डायरेक्शन में आ रहा है, ठीक है, इस डायरेक्शन में, इस इस डायरेक्शन में एक बस जा रहा है। और मान लीजिए इसका स्पीड एक्स है, इसका स्पीड वाई किलोमीटर प्रति घंटा है, ठीक है। और हम कह दिए बाबू बताओ इसका रिलेटिव स्पीड कितना होगा, तो कहोगे भाई साहब ये आपका अपोजिट डायरेक्शन में है, तो x minus minus Y kilometre, यानी जो ये वाई है ये आपका निगेटिव में ऑलरेडी रहेगा, ठीक है। तो ये आपका डायरेक्शन इस वजह से होने, इसके इस तरफ होने की वजह से ये निगेटिव में आ जाएगा, अपोजिट डायरेक्शन होने की वजह से ये निगेटिव में आ जाएगा, और माइनस माइनस क्या होता है प्लस होता है, तो एक्स प्लस वाई किलोमीटर प्रति घंटा। ये पीछे वाले क्वेश्चन का कॉन्सेप्ट था, ठीक है। अब देखो इस क्वेश्चन का कॉन्सेप्ट देखो, ये बस इसी डायरेक्शन में जा रहा है, ट्रक भी इसी, इसी डायरेक्शन में, इसका मान लो एक्स, इसका मान लो वाई, तो क्या हो जाएगा एक्स माइनस वाई, कहें क्योंकि डायरेक्शन सेम है तो निगेटिव होगा नहीं, तो एक्स माइनस वाई डायरेक्ट यहाँ से कर लेंगे। तो कहाँ पे थे हम लोग, कितना आया था पैंतालीस kilo minus x kilometre per hour आपका क्या था, रिलेटिव आपका स्पीड था। अब बताइए टाइम कितना दिया है, टाइम आपका दिया है तीस सेकेंड। तो देखिए आपका कितना आया, आपका रिलेटिव स्पीड कितना आ गया, भी रिलेटिव आपका आ गया पैंतालीस माइनस यक्स, ठीक है। ये आपका किसमें है, किलोमीटर प्रति घंटे में, इसको हम लोग मीटर प्रति सेकंड में चेंज करेंगे, ठीक है। तो समय बराबर क्या होता है, समय बराबर आपका होता है दूरी बटे चाल, ठीक है। यहाँ दूरी कितना आपका दिया है, एक सौ पचास मीटर, चाल कितना दिया है, पैंतालीस माइनस यक्स किलोमीटर प्रति घंटा। जब इसको हम लोग चेंज करेंगे मीटर प्रति सेकंड में तो पाँच बटे अट्ठारह से क्या कर देंगे, मल्टीप्लाई कर देंगे, तो अट्ठारह के यहाँ चला जाएगा ऊपर। समय कितना दिया आपका, तीस सेकेंड। अब देखिए यहाँ पर क्यों चेंज करेंगे चाल को, क्योंकि देखिए मीटर आपका लेंथ जो डिस्टेंस है वो भी मीटर में दिया है, टाइम दिया जो भी सेकंड में दिया है, इसको हम लोग क्या कर देंगे, मीटर प्रति सेकंड में चेंज कर देंगे। ओके, यहाँ तक समझ में आया। अब देखिए अट्ठारह यहाँ से ऊपर चला जाएगा, यहाँ पर मैं अलग लिखता हूँ, तीस बराबर एक सौ पचास पैंतालीस माइनस एक्स गुणे पाँच, जो अठारह था यहाँ पर ऊपर चला आया, अट्ठारह हो गया, अट्ठारह बटे पाँच हो गया। अब देखो भाई तीस, ये आपका हो जाएगा, एक मिनट, ये आपका हो जाएगा पैंतालीस माइनस एक्स बराबर, मैं पैंतालीस माइनस एक्स को इस तरफ लेकर आया, एक सौ पचास गुणे अट्ठारह बट्टे तीस गुणे पाँच, ये ये कैंसिल हो गया, ठीक है। आपका बचा कितना, अट्ठारह बस बचा, यानी पैंतालीस माइनस एक्स बराबर अट्ठारह, यानी एक्स बराबर क्या हो जाएगा, एक्स बराबर आपको हो जाएगा पैंतालीस माइनस अट्ठारह, यानी सब्ट्रैक्ट करेंगे तो कितना आ गया, सत्ताईस किलोमीटर पर आवर, सत्ताईस किलोमीटर पर आवर आपका क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा, जो कि ऑप्शन नंबर कौन सा है आपका, ए है, ए आपका क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन देखिएगा, अगला क्वेश्चन क्या है, एक सौ एक से एक, एक सौ पचास मीटर लंबी, ठीक है, एक एक सौ पचास मीटर लंबी ट्रेन छत्तीस किलोमीटर प्रति घंटा की गति से चल रही है। रेलगाड़ी की दिशा में नौ किलोमीटर प्रति घंटा की गति से साइकिल चला रहे एक व्यक्ति को पार करने में कितना समय लगेगा बताइए। सेम कॉन्सेप्ट सेम क्वेश्चन, कोई डिफरेंस नहीं है, ठीक है। तो मैं इसको ज़्यादा समझाऊंगा नहीं, मैं डायरेक्ट इसको करता हूँ। देखिए इसमें क्या भी रिलेटिव निकालो, डायरेक्ट भी रिलेटिव निकालो, छत्तीस माइनस नौ क्या होता है, सत्ताईस, सत्ताईस किलोमीटर प्रति घंटा। डिस्टेंस कितना दिया है, एक सौ पचास मीटर। तो मैं डायरेक्ट यहाँ से करता हूँ, इसको मैं चेंज कर देता हूँ मीटर प्रति सेकेंड। ये बताइए क्या निकालना है, समय निकालना है। तो देखिए जो छत्तीस है ये आपका भी रिलेटिव कितना आ गया, भी रिलेटिव आपका आया है सत्ताईस आया, ठीक है। इसको हम लोग चेंज करते हैं मीटर प्रति सेकेंड में। तो मीटर प्रति सेकेंड में चेंज करने के लिए हम लोग पाँच बटे अट्ठारह से क्या करेंगे, मल्टीप्लाई कर देंगे, ठीक है। पाँच अट्ठारह से मल्टीप्लाई करेंगे, देखिए छः त्रिक अट्ठारह, ठीक है, तीन छः अट्ठारह और तीन नौ सत्ताईस, ठीक है, तीन दूना छः और तीन त्रिका नौ, यानी पंद्रह बटे क्या हो जाएगा, दो मीटर प्रति सेकेंड। ये आपका स्पीड हो गया, आपका लेंथ ये दिया है। तो क्या निकालना है, टाइम, समय और क्या होता है, दूरी बट्टे चाल, दूरी कितना एक सौ पचास बट्टे आपका दिया है पंद्रह बटे दो स्पीड दिया है, दो ऊपर चला जाएगा तो क्या हो जाएगा, एक सौ पचास गुणे दो बटे पंद्रह कट जाएगा दस, दस गुना क्या हो जाएगा बीस सेकेंड, बीस सेकेंड आपका क्या हो जाएगा राइट आंसर हो जाएगा, जो कि ऑप्शन नंबर कौन सा है डी है, डी आपका क्या हो जाएगा राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो इस क्वेश्चन में कुछ खा, खास दम नहीं था, क्योंकि देखिए एक ही डायरेक्शन जो ट्रेन है वो भी इसी डायरेक्शन में जा रहा है, जो आदमी वो भी इसी डायरेक्शन में जा रहा है, तो इसलिए जब रिलेटिव वेलोसिटी, जब रिलेटिव इसका स्पीड निकालेंगे तो छत्तीस माइनस नौ कर देंगे तो आपका कितना हो जाएगा सत्ताईस किलोमीटर प्रति घंटा आपका क्या आएगा भी रिलेटिव आएगा, यानी जो स्पीड आएगा आपका वो कितना आएगा सत्ताईस किलोमीटर प्रति घंटा आएगा। अब सत्ताईस किलोमीटर प्रति घंटा को हम लोग क्या करेंगे मीटर प्रति सेकंड में चेंज कर देंगे। चेंज करने के बाद जो आएगा उसको क्या कर देंगे डिस्टेंस से डिवाइड करके आपका टाइम निकल जाएगा। तो आपका टाइम कितना है आपका डी आपका बीस सेकेंड आपका क्या हो जाएगा राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। सेम क्वेश्चन, ये आज का लास्ट क्वेश्चन है आपका। दो रेलगाड़ी एक समान दिशा में, ठीक है, दो रेलगाड़ी है एक समान दिशा में समांतर पटरियों पे, दो ट्रेन है, ठीक है, समान दिशा में, इसी डायरेक्शन में भी इसी डायरेक्शन में भी, सेम कॉन्सेप्ट है। तीस किलोमीटर प्रति घंटा तथा अंठावन किलोमीटर प्रति घंटा की गति से चल रही हैं। Two train are running with speed thirty kilometre per hour and fifty eight kilometre per hour in the same direction. A man in the slower train passes the faster train in eighty second, the length of the faster train is, ठीक है। कह रहा है धीमी रेलगाड़ी में बैठे एक व्यक्ति को तेज गति से चलने वाली रेल पार करने में अट्ठारह सेकंड का समय लगता है, तो तेज चलने वाली रेलगाड़ी की लंबाई बताइए। सबसे पहले क्या करो, दोनों आपका स्पीड जो डायरेक्शन सेम है, रिलेटिव स्पीड निकाल लो, तो अंठावन माइनस तीस कर लो तो अट्ठाईस किलोमीटर प्रति घंटा, ये आपका हो गया, ठीक है। ये सेकेंड में जाए तो अट्ठाईस किलोमीटर प्रति घंटा को हम लोग चेंज कर लेते हैं मीटर प्रति सेकेंड में, तो पाँच बटा अट्ठाईस मल्टीप्लाई कर लेते हैं, ये आपका हो गया मीटर प्रति सेकेंड में, ओके। अब देखो अट्ठारह सेकेंड में ये पार कर रही है, ठीक है ना, तो ये कोई एक ट्रेन है, ये ट्रेन है, इसमें एक आदमी बैठा है, धीमा वाला ट्रेन में एक आदमी बैठा है, लंबी वाली जो ट्रेन है ये जिसकी स्पीड ज़्यादा है वो इसको पार करती है अट्ठारह सेकंड में, यानी बात वही बचा ये इसको पार करे या इसको पार करे, तो अट्ठारह सेकंड में वो एक दूसरे को पार कर लेते हैं। अट्ठारह सेकंड में वो पार करते हैं, तो देखिए जब अट्ठारह सेकंड में जब वो पार करेंगे तो ट्रेन के द्वारा जो अट्ठारह सेकंड में जो ट्रेन तय दूरी तय करेगा, तो ये तो एक आदमी है, साधारण एक आदमी है, तो वो अपने लंबाई के बराबर ही दूरी तय करेगा ना। मैंने आपको कॉन्सेप्ट जो बताया था कि जब कोई खंबा व्यक्ति वाला, तो जब वो किसी आदमी को अट्ठारह सेकंड में वो आदमी उस ट्रेन को क्रॉस करता है, यानी या ट्रेन उसको अट्ठारह सेकंड में क्रॉस करती है, बात वही हुआ। तो अब जितनी उस ट्रेन की लंबाई होगी उतनी ही दूरी तय करेगा अट्ठारह सेकंड में, तय करेगा कि नहीं तय करेगा? यहाँ यहाँ तक आपको समझ में आया? नहीं समझ में एक बार और सुनो।
जैसे मान लो ये आपका ट्रेन है, ठीक है, यहाँ पे एक आदमी बैठा हुआ है, इसका स्पीड दिया है, इसका तीस किलोमीटर स्पीड है। एक और एक ट्रेन है, इसका स्पीड अट्ठावन किलोमीटर प्रति घंटा है और ये जा रहा है, ठीक है। इस आदमी को अट्ठारह सेकंड में ये पार किया। तो मैंने आपको क्या बताया, मैंने आपको ये बताया था कि कोई भी ट्रेन अपनी लंबाई के बराबर दूरी तब कब तय करती है, जब कोई आदमी या खंबा या पुल रहता है, उसको जब वो पार करती है तब वो अपने लंबाई के बराबर दूरी तय करती है। तो ये आदमी है, जब आदमी को ये क्रॉस करेगा तो जितनी इसकी लंबाई होगी उतनी ही ना दूरी तय करेगी। और इसको क्रॉस करने में कितना टाइम लग रहा है, अट्ठारह सेकेंड लग रहा है। और दोनों का मिलाकर रिलेटिव स्पीड कितना है, अट्ठाईस गुणे पाँच बटे अट्ठारह मीटर प्रति सेकंड आया है। तो क्या निकालना है हमको, निकालना आपको दूरी निकालना है, कितनी दूरी तय की है। दूरी जो है वो क्या है, ट्रेन की लंबाई के बराबर है। क्वेश्चन समझ में आया आपको, समझ में आया कॉन्सेप्ट आपको मैंने कैसे बताया आपको। अब यहाँ से आप निकालेंगे क्या, दूरी, ठीक है। अब देखिए दूरी बराबर क्या होता है, दूरी बराबर होता है चाल गुणे समय। तो अट्ठाईस गुणे पाँच बटे अट्ठारह आपका क्या है, चाल है, मीटर प्रति सेकंड में है, ठीक है ना। गुणे आपका क्या है, समय कितना दिया, अट्ठारह सेकेंड, तो अट्ठारह से अट्ठारह कैंसिल हो जाएगा और अट्ठाईस पच्चीस क्या हो जाएगा, एक सौ चालीस मीटर। आपका क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा, जो कि ऑप्शन नंबर कौन सा है, डी है। डी आपका क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो स्टूडेंट आज के क्लास में बस इतना ही, मिलते हैं अगले क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत। वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। धन्यवाद।